प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy. कल जो bsc फर्स्ट सेमेस्टर का पहला पेपर हुआ था फिजिक्स का, उसमें लगभग 50 से 60 परसेंट जो हमारे क्वेश्चन पेपर जो मैंने बताए थे क्वेश्चन MCQ question, उनमें से आए। काफ़ी सारे विद्यार्थी इसके लिए कमेंट भी कर रहे हैं और आप सभी ने अच्छी तैयारी की, इसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, पहले से मैं पैटर्न पता नहीं था क्योंकि अभी स्टार्टिंग ही हुई है, एग्ज़ाम जो है सेमेस्टर के अकॉर्डिंग पहली बार हुआ है, इसलिए हमने जो अंदाज़ा लगाया वो थोड़ा सा आप कह सकते हैं थोड़ा सा कम रहा। लेकिन अब हमें पता चल गया कि जो नेक्स्ट पेपर है वो अगर उसी पैटर्न पे आता है तो हम दूसरे पेपर के अंदर जो कल होगा ज़रूर हम लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट उसे कवर करेंगे। और इसके लिए मैंने आज वीडियोज़ जो बनाई है, हमारी पाँच मिनट जो है पेपर सेकंड की वो बाकी थी, वो अभी मैं अपलोड कर रहा हूँ। और जो न्यूमेरिकल है वो सॉल्यूशन के साथ मैं आपको उपलब्ध कराने की पूरी कोशिश करूँगा। देर रात्रि तक जैसे भी मैं उसको अरेंज कर पाऊँ, मैं टेलीग्राम पे वो अपलोड करूँगा क्योंकि वीडियो दूसरी नहीं बन पाएगी। टेलीग्राम पे अपलोड करूँगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे यूट्यूब चैनल के नाम से ही टेलीग्राम चैनल है, उसी नाम से हमारे इंस्टाग्राम आईडी है, आप उसे वहाँ पे हमें फॉलो कर लीजिए, आप वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं और आपके मोटिवेशन से, आपके साथ से हम और आगे बढ़ पाएंगे और अधिक विद्यार्थियों को फ़ायदा दे पाएंगे। तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, शेयर कर लें और अधिक से अधिक लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं, जिससे कि हम और सभी विद्यार्थियों की भी हेल्प कर सकें जिन तक ये क्वेश्चन पेपर्स या जो अपने MCQ question है, स्टडी मटेरियल वो नहीं पहुंच पाता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो आज टाइपिंग करने के लिए मेरे पास टाइम बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन मुझे कैसे भी आपके लिए वीडियो अपलोड करनी थी, इसलिए मैंने हाथ से ही मतलब डायरेक्ट इसको क्वेश्चन बना दिए, जिससे कि मेरा टाइम बचा। तो थोड़ी सी रेजोल्यूशन में अगर प्रॉब्लम आए तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है कि एम्पियर नियम का गणितीय रूप क्या है। एम्पियर नियम का गणितीय रूप होता है बी डॉट डी एल, ये रेखा समाकल है, B dot D L equal mu naught summation I. ये समेशन आई है यानी किसी बंद पथ में जो आपका बीजीय योग है धाराओं का वो होता है यहाँ पे, और चुंबकीय क्षेत्र का रेखा समाकल होता है बंद पथ के लिए। दूसरा क्वेश्चन है कि अनंत लंबाई के धारावाही चालक तार का जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका दूरी के साथ क्या संबंध है। तो इस प्रकार के जो रिलेशन वाले क्वेश्चन है वो मैंने देखे पीछे वाले पेपर में आए, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बनाए हैं कि अनंत लंबाई का जो चालक तार है उसका दूरी के साथ संबंध होता है वो होता है बी, और दूरी के साथ वो व्युत्क्रमानुपाती संबंध रखता है चुंबकीय क्षेत्र। और एक होता है ठोस बेलनाकार चालक तार, धारावाही चालक तार, उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र की हम बात करेंगे क्योंकि बाहर के बिंदु पर तो यही रिलेशन होगा और जो आपकी सतह है उसके ऊपर उसकी त्रिज्या आ जाएंगी यहाँ पे कैपिटल आर, और उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र होगा वो होगा समानुपाती आर के, और उसके तार के बिल्कुल हम अक्ष पे चले जाएंगे तो वहाँ पर हो जाएगा जीरो। तो मैं जो आपको क्वेश्चन बोल रहा हूँ साथ में वह वो क्वेश्चन भी बन सकते हैं, वो सारे टाइप नहीं हो सकते हैं। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक कंप्लीट सुने, आप लास्ट तक जरूर देखें, जिससे कि मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी बताऊंगा वीडियो के अंदर। यहाँ पे जो लिखे हैं उसके अलावा क्वेश्चन बताऊंगा आपको, तो उनको भी आपको नोट रखना है।
कॉपी पेन आप साथ में रख सकते हैं। किस प्रकार से मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन और बन सकते हैं, उसके बेस पे आपका पूरा पेपर अच्छे से कवर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिनालिका का चुंबकीय क्षेत्र क्या है, यानी जो हमारी आदर्श परिनालिका होती है उसका चुंबकीय क्षेत्र होता है बी बराबर म्यू नॉट एन आई। आदर्श के लिए एन यहाँ पर है प्रति इकाई लंबाई में फेरों की संख्या। एम्पियर नियम का अवकलन रूप क्या है, तो एम्पियर नियम का अवकलन रूप होता है डेल क्रॉस बी वेक्टर बराबर म्यू जे वेक्टर। चुंबकीय क्षेत्र का डाइवर्जेंस क्या होता है, देखिए चुंबकीय क्षेत्र का जो डाइवर्जेंस है वो होता है divergence B vector equal zero, और यही आपकी मैक्सवेल की सेकंड इक्वेशन भी है, जो आपके जो EMI वाला चैप्टर लगता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन यानी कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण, उसके अंदर ही आएगा। तो मैंने यहीं पर वो क्वेश्चन बना दिया है। मैक्सवेल की सेकंड इक्वेशन पूछ लें तो भी यही है, और चुंबकीय क्षेत्र का divergence divergence B vector equal zero यही होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो छड़ चुंबक होती है हमारी, जो एक डायपोल की हम बात करें, जैसे मैग्नेटिक डायपोल की बात करें उसका उदाहरण है, छड़ चुंबक के अक्ष के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र संबंधित है, जो दूरी है उसके साथ कैसा संबंध रखता है, तो ये आर की घात तीन के साथ समानुपात व्युत्क्रमानुपाती होता है, और यही इसके निरक्ष पर भी होता है, संबंध निरक्ष पर यही होता है। छड़ चुंबक के जो अक्ष के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र का मान होता है वो होता है two two mu naught M चुंबकीय आघूर्ण बटा में फोर पाई आर की पावर थ्री, और निरक्ष पर ये टू नहीं आता, ठीक है, हाफ होता है, लेकिन आर के साथ संबंध हमारा वही होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छड़ चुंबकीय अक्ष से थीटा कोण पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का क्या संबंध है, तो थीटा कोण पे आप याद रखें mu naught M upon four pi R की क्यूब, ये जो अक्ष वाला है, सॉरी निरक्ष वाला है, इसके मल्टीप्लाई में आएगा one plus three cos square theta की वन बाय टू, यानी कि यहाँ पे आप रूट लगा सकते हैं, वन बाय टू का मतलब है रूट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चुंबकन धाराएं उत्पन्न होती हैं, चुंबकन धाराएं किन से उत्पन्न होती हैं, तो चुंबकन धाराएं इलेक्ट्रॉनों की कक्षीय गति के कारण उत्पन्न होती हैं, इसको आप याद रख लेना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो होल प्रभाव मोस्ट इंपॉर्टेंट है, होल प्रभाव से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट उठाने की संभावनाएं हैं। होल प्रभाव के अनुसार चालक में आवेश वाहक कौन होते हैं, तो होल प्रभाव के अनुसार चालक में आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब देखिए होल प्रभाव क्या होता है कि चालक प्लेट जो होती है हमारी, उसमें हम एक दिशा में सपोज करें एक्स दिशा में हमने धारा प्रवाहित कर दी और उसी दिशा में धारा घनत्व भी होगा। जेड दिशा में जो एक्स जेड आपस में नब्बे डिग्री पे होते हैं, चुंबकीय क्षेत्र लगा दिया तो वाई दिशा में एक विद्युत क्षेत्र पैदा होगा। ये प्रभाव हमारा कहलाता है होल प्रभाव, कहते हैं इसको होल प्रभाव, होल इफेक्ट कहते हैं। जब हम दो परपेंडिकुलर दिशाओं में धारा और चुंबकीय क्षेत्र लगाते हैं तो तीसरी लंबवत दिशा में विद्युत क्षेत्र का उत्पन्न होना होल प्रभाव कहलाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर कि स्थिर अवस्था में होल प्रभाव, स्थिर अवस्था में होल प्रभाव में लोरेंज बल कितना होता है? तो लोरेंज बल होल प्रभाव में जीरो होता है। लोरेंज बल का मतलब होता है कि ऐसा बल जहाँ पे विद्युत और चुंबकीय बल दोनों आते हैं वो लोरेंज बल होता है। और जो होल प्रभाव के अंदर जो आवेशों का, ये इलेक्ट्रॉनों का, इनका विद्युत चुंबकीय बल की वजह से गतिशील होना होता है। तो जब वहाँ पर आवेश एक तरफ इकट्ठा हो जाते हैं नेगेटिव और एक तरफ रह जाते हैं पॉजिटिव, तो वहाँ पे विद्युत क्षेत्र भी पैदा होगा और वो दोनों विद्युत क्षेत्र एक दूसरे के विपरीत विद्युत बल का, चुंबकीय बल और विद्युत बल विपरीत होंगे, जिस वजह से लोरेंज बल का मान शून्य हो जाता है। नेक्स्ट है कि होल नियतांक का मान क्या है। होल नियतांक यहाँ पे आर एच है, उसका मान होता है E H upon J X B Z. J X B Z याद रखें, इसके लिए एक ट्रिक भी बता सकते हैं हम आपको। आप याद रखें राजा भाई, इस तरीके से राजा भाई, आर का मतलब होगा आर से, ठीक है, जे का मतलब होगा जे से, बी का मतलब होगा बी से, और इक्वल का सिंबल और ई का मतलब यहाँ पे लगाएंगे आप ई। यहाँ से आप देख सकते हैं ये जे बी अपॉन में चला जाएगा, जे बी अपॉन में चला जाएगा, तो आर इक्वल हो जाएगा ई बटा में जे बी, ठीक है। तो आप इस तरीके से जो आपको गिवन रिलेशन होगा वो आप यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं, इग्नो एज्यूम कर सकते हैं भी कौन सा होगा। राजा भाई आप याद रखें, ई जो है वो बराबर में रखना है, बाकी आर जे और बी स्टार्टिंग में आएगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो हमारी क्वेश्चन है वो ये है कि यदि होल गुणांक नेगेटिव और पॉजिटिव तो इसका मतलब क्या होता है, आवेश वाहक कौन होते हैं। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी इसका फायदा उठा सकें। कल एग्जाम है, सभी विद्यार्थियों की हम हेल्प करें, यही हमारा उद्देश्य है। यदि होल गुणांक नेगेटिव और पॉजिटिव हो तो आवेश वाहक क्या होते हैं। होल गुणांक नेगेटिव होने का मतलब होता है कि आवेश वाहक है इलेक्ट्रॉन, और होल गुणांक पॉजिटिव होने का मतलब होता है कि आवेश वाहक उसमें होल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन होगा। इसके बाद नेक्स्ट है कि होल नियतांक जो है हमारा, उसका आवेश घनत्व से क्या संबंध है। तो होल नियतांक का आवेश घनत्व से संबंध होता है, देखिए आर एच बराबर वन अपॉन एन क्यू। याद रखिए एन यहाँ पर है आपके आवेश घनत्व आप कह सकते हैं, प्रति एकांक आयतन में जो आवेशों की संख्या है वो है यहाँ पे आवेश घनत्व है। नेक्स्ट फिर क्वेश्चन है कि अर्धचालकों में होल गुणांक का संबंध क्या है। अर्धचालकों के अंदर होल गुणांक का जो संबंध होता है हमारा वो होता है P mu H. Mu H यहाँ पे है गतिशीलता होलों की, और म्यू ई यहाँ पर है इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता। यहाँ पे अपॉन में आएगा ई और पी म्यू एच। ये आप थोड़ा ध्यान रखें, ये इस प्रकार का फॉर्मूला आपको दिखाई देगा, उसको आपको टिक करना है। इसमें देखिए आप कहाँ पर क्या लगा हुआ है, ये फॉर्मूला तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि EMI के नियम है, EMI यानी विद्युत चुंबकीय प्रेरण जो है उसके क्या नियम है। तो फेराडे और लेंज नियम वह EMI के नियम है, बाकी नियम यहाँ पर नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत वाहक बल फ्लक्स परिवर्तन के बराबर होता है, यह नियम कौन सा है। मैं आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा, मैं जितना जल्दी हो सके इस वीडियो को कंप्लीट करूंगा, और आप वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी विद्यार्थियों तक हमारी वीडियो पहुंचे, हमारा चैनल पहुंचे और हमें मोटिवेशन मिले, हम और ज़्यादा बेहतर तरीके से जो नेक्स्ट विद्यार्थी आएंगे और आप सेकेंड ईयर में जाएंगे तो आपके लिए भी हम हमेशा इंपॉर्टेंट वीडियोज लेके आते रहेंगे। विद्युत वाहक बल फ्लक्स परिवर्तन के बराबर होता है, ये कैसा नियम है, कौन सा नियम है? ये नियम आपका फैराडे का नियम है। फैराडे का नियम कहता है विद्युत वाहक बल समानुपाती होता है फ्लक्स में परिवर्तन की दर के। जितना ज़्यादा फ्लक्स में परिवर्तन होगा उतना ही ज़्यादा विद्युत वाहक बल पैदा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि EMI के कारण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण उत्पन्न धारा कारण का विरोध करती है, उसी कारण का विरोध करती है जिस कारण वो उत्पन्न होती है। यह कौन सा नियम है? ये लेंज का नियम है, ठीक है, ये लेंज का नियम है। अब हो सकता है आपको प्रश्न उल्टा दे दे कि लेंज का नियम है उस कारण का विरोध करती, इस तरीके से स्टेटमेंट दे सकते हैं, लेकिन ऑप्शन के अंदर ऐसे स्टेटमेंट मुश्किल होते हैं कि उसको टाइप करे। तो ये जो लेंथी क्वेश्चन टाइप जो स्टेटमेंट है वो क्वेश्चन में बनेगा और जो वैज्ञानिक या जो रूल के नाम है वो आपको ऑप्शन में मिल सकते हैं। नेक्स्ट है कि फ्लक्स परिवर्तन से प्रेरित आवेश क्या होता है, कितना होता है? तो ये होता है N upon R phi one minus phi two. ये आपका फॉर्मूला होगा, याद रख लेना। फ्लक्स में परिवर्तन इनटू में एन है कुंडली में फेरों की संख्या बटा में है प्रतिरोध कुंडली का। फैराडे नियम का समाकलन रूप क्या है? देखिए फैराडे नियम का समाकलन रूप पूछे या मैक्सवेल की थर्ड इक्वेशन पूछे, एक ही होती है। ये होती है बंद पथ का जो आपका ये पृष्ठ समाकल है, E dot D S vector equal होगा del upon del T B dot D A, चुंबकीय क्षेत्र के यहाँ पे ये अपना जो फ्लक्स आप कह सकते हैं चुंबकीय flux B dot D A के बराबर होता है। ये आपका मैक्सवेल की थर्ड इक्वेशन भी है और फैराडे का समाकलन रूप भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर कि फैराडे नियम का अवकलन रूप क्या है। फैराडे नियम का जो अवकलन रूप है वो हमारे पास आएगा करल ई वेक्टर बराबर माइनस बी वेक्टर। ये याद रखिए माइनस आता है करल के अंदर, करल ई आएगा और बराबर में माइनस बी आएगा, प्लस नहीं आएगा, ठीक है। कुंडली में चुंबकीय ऊर्जा का सही संबंध क्या है? One by two L I square होता है, ठीक है। One by two L I square है वो हमारा राइट रिलेशन है, कुंडली में चुंबकीय ऊर्जा होती है इतनी। और इसको आगे हम एक क्वेश्चन और भी बनाएंगे जिसमें हम चुंबकीय क्षेत्र में इसको प्रदर्शित करेंगे। यहाँ पर आपको ये पूछ सकते हैं कि कुंडली में जो चुंबकीय ऊर्जा है उसका धारा के साथ कैसा संबंध है, तो आपको याद रखना है धारा के साथ जो चुंबकीय ऊर्जा है उसका समानुपाती का संबंध है, लेकिन स्क्वायर है, ठीक है ना, आई स्क्वायर का संबंध है। ऐसा प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं, याद रखें, अभी बता रहा हूँ, नोट कर लीजिएगा। एक तो सीधा फॉर्मूला पूछ सकते हैं और एक आपको धारा के साथ संबंध पूछ सकते हैं कि धारा का स्क्वायर के साथ संबंध है, क्यूब के साथ संबंध है, कैसा संबंध है चुंबकीय ऊर्जा का। फिर है कुंडली व परिनालिका का स्वप्रेरकत्व चक्रों की संख्या के समानुपाती होता है। किस प्रकार से समानुपाती होता है? तो दोनों ही के अंदर कुंडली हो या परिनालिका हो उसमें चक्रों की संख्या के स्क्वायर के समानुपाती होता है आपका स्वप्रेरकत्व, यानी कि सेल्फ इंडक्टेंस की हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पच्चीस नंबर कि कुंडली व परिनालिका का स्वप्रेरकत्व त्रिज्या के साथ क्या संबंध रखता है? तो कुंडली का जो स्वप्रेरकत्व वो त्रिज्या के समानुपाती होता है एक घात के, और परिनालिका का होता है दो घात के, याद रख लेना। उल्टा अगर आपको ऑप्शन ऐसे दे सकते हैं, उल्टा लिख के दे सकते हैं, या आपको ऐसे कर सकते हैं दोनों स्क्वायर के समानुपाती हैं, दोनों एक घात के समानुपाती हैं, तो कुंडली का आर के समानुपाती होगा और परिनालिका का आर स्क्वायर के समानुपाती होगा। फिर यह ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो ट्रांसफार्मर हमेशा अनन्य प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है और ट्रांसफार्मर केवल एसी के लिए काम करता है, दिष्ट धारा के लिए ट्रांसफार्मर कार्य कभी भी नहीं करता है, वो सिर्फ प्रत्यावर्ती धारा के लिए ही काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनन्य प्रेरण व स्वप्रेरण गुणांक में क्या संबंध है? तो अनन्य प्रेरण और स्वप्रेरण गुणांक में संबंध होता है m बराबर के अंडर रूट एल वन और L two. L one L two हमारा कुंडली का स्वप्रेरकत्व है दो कुंडलियों का, और m है अनन्य प्रेरण, दोनों कुंडलियों का मिक्स होता है, म्यूचुअल बोलते हैं इसको। के को हम युग्मन गुणांक बोलते हैं, ठीक है, के को बोलते हैं युग्मन गुणांक। के का मान अलग अलग होने पे हम यहाँ पे बताएंगे इनमें रिलेशन अलग अलग होता है। तो हमारा राइट रिलेशन होगा m बराबर के root L one L two. के का मान अगर जीरो होता है तो वहाँ पे कोई युग्मन नहीं होता है, के का मान अगर एक होता है तो वहाँ पे गाढ़ युग्मन हम बोलते हैं, इसमें अधिकतम जो हमारा फ्लक्स है वो इसमें जनरेट होगा, ठीक है, और के का मान एक से कम होने पर फ्लक्स की हानि होती है। नेक्स्ट है कि ट्रांसफार्मर में धारा, वोल्टता व चक्रों की संख्या का क्या संबंध है? तो ट्रांसफार्मर के अंदर जो धारा है, वोल्टता है, उसकी चक्रों की संख्या, देखिए जितने ज़्यादा चक्र होंगे वोल्टेज उतनी ही ज़्यादा होंगी, तो वोल्टेज और चक्रों की संख्या का तो संबंध होता है समानुपाती, और धारा के साथ इनका संबंध होता है व्युत्क्रमानुपाती। तो ये पहला जो रिलेशन है वो याद रखें, ये आपका राइट है, क्योंकि इसमें हम ये निकालते हैं शक्ति, इनपुट शक्ति बराबर हम मानते हैं आउटपुट शक्ति ट्रांसफार्मर में दक्षता सौ परसेंट मान के। तो इस आधार पे अब देखा जाए तो यहाँ पे चक्रों की संख्या जितनी ज़्यादा होंगी उस कुंडली में वोल्टेज ज़्यादा होंगी, लेकिन करंट हो जाएंगी कम, ठीक है। तो बेसिकली जो ट्रांसफार्मर है उसका प्रयोग वोल्टेज बढ़ाने के लिए किया जाता है, ना कि करंट, ठीक है। तो हमें याद रखना है कि जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं प्राथमिक के वो बराबर आएंगे वोल्टेज के, और धारा आएंगी अपोजिट, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा उनतीस नंबर की ऊंचाई व अपचाई ट्रांसफार्मर के लिए सही संबंध क्या है? तो अभी मैंने आपको बताया था ऊंचाई ट्रांसफार्मर वो होता है, स्टेप अप इसे बोलते हैं, वो होता है जिसमें चक्रों की संख्या ज़्यादा होती है, वोल्टेज ज़्यादा होती है, तो और अपचाई में होता है कम, यानी कि अब ऊंचाई ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी कॉइल में चक्रों की संख्या होती है ज़्यादा प्राइमरी से, और अपचाई में प्राइमरी में ज़्यादा होती है सेकेंडरी से। तो इसमें भी आपका ऑप्शन होगा पहला। ये जो मैं बातें बता रहा हूँ आपको याद रखनी है। आदर्श ट्रांसफार्मर की दक्षता होती है सौ परसेंट होती है आदर्श ट्रांसफार्मर की। नॉर्मली देखा जाए तो व्यवहारिक रूप से कभी भी दो सौ परसेंट नहीं होती हैं, लेकिन आदर्श की हम बात करेंगे तो सौ परसेंट ही होती हैं, वैसे पचानवे परसेंट तक हो सकती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेले विधि द्वारा मापन होता है। ये मैंने बहुत टॉपिक के अंदर से क्वेश्चन निकाले हैं, तो मेरे हिसाब से मुझे जहाँ तक उम्मीद है आपका पेपर बिल्कुल कवर हो जाएगा। रही बात न्यूमेरिकल्स की, तो वह आपको मैं टेलीग्राम पे उनकी पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप कवर कर सकते हैं। रेले विधि द्वारा मापन होता है, रेले विधि से हमेशा प्रेरकताओं का मापन होता है, एल का मापन होता है, ठीक है। चुंबकीय ऊर्जा का ऊर्जा घनत्व क्या होता है? अभी हमने ऊपर बात की थी कि चुंबकीय ऊर्जा का फॉर्मूला एक बटा दो एल आई स्क्वायर होता है, वहां से हम सौ प्रेरकता को मान रखेंगे और परिनलिका के लिए हम इसको डिफाइन करते हैं तो आई का मान रखेंगे वहां से, तो ये चुंबकीय क्षेत्र में बन जाएगा B square upon two mu naught, यहाँ पर ये आपका मान होगा चुंबकीय क्षेत्र के ऊर्जा घनत्व का। इसके बाद नेक्स्ट है कि परिवर्ती विद्युत क्षेत्र से धारा उत्पन्न होती है। परिवर्ती विद्युत क्षेत्र से हमेशा विस्थापन धारा उत्पन्न होती है जो संधारित्र की प्लेटों के बीच में होती है। फिर मैक्सवेल की प्रथम समीकरण क्या है? तो मैक्सवेल की प्रथम समीकरण होती है डाइवर्जेंस डी वेक्टर बराबर रो। डी वेक्टर यहाँ पे है आपका विस्थापन घनत्व बोलते हैं, सॉरी विस्थापन बोलते हैं, विद्युत विस्थापन बोलते हैं इसको। फिर पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि मैक्सवेल की चतुर्थ समीकरण का संबंध है। तो मैक्सवेल की जो चौथी समीकरण है उसमें हमारे पास दो पद आते हैं, इसमें कुल धारा घनत्व जो आता है वो विस्थापन धारा घनत्व और चालन दोनों आता है। तो यहाँ पे डी है वो विस्थापन को डिपेंड कर रहा है, डिनोट कर रहा है, और जी एफ है वो आपका फ्री जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका होता है। तो यहाँ पे ये संबंध होगा कर्ल बी वेक्टर बराबर mu J F plus D, और अगर म्यू आप इस साइड में ले जाएंगे तो बी अपॉन म्यू जो है वो आपका चुंबकन क्षेत्र कैपिटल एच होता है। तो हो सकता है आपको एग्जाम के अंदर यहाँ पे कर्ल एच वेक्टर दिखे तो, लेकिन ये आपको फिर यहाँ पे म्यू नहीं दिखेगा, म्यू इस साइड में आ जाता है और बी अपॉन म्यू एच हो जाता है, तो फिर आपको जे एफ और जे डी डायरेक्ट मिलेंगे, म्यू उस साइड में चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का कुल ऊर्जा घनत्व क्या है? तो आपको पता है कि हमने विद्युत क्षेत्र का ऊर्जा घनत्व हम पढ़ते हैं वो आता है हमारा संधारित्र की प्लेटों में एक बटा दो अपसाइला ई स्क्वायर, और चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्जा घनत्व आता है B square point two mu, ठीक है, ये आपका ऑप्शन होगा सी। अब इसमें आपको ये भी पूछ सकते हैं, आप देख सकते हैं ये जो फॉर्मूले हैं उनमें विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दो दोनों क्षेत्र हैं वो ऊर्जा घनत्व के साथ समानुपाती होते हैं और स्क्वायर के साथ होते हैं। तो आपसे हो सकता है ये पूछ ले कि विद्युत क्षेत्र का ऊर्जा घनत्व और चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्जा घनत्व क्षेत्र के समानुपाती होता है, किसके समानुपाती है, वर्ग के है, घन के है, चार घात के है, एक घात के है। तो आपको याद रखना दोनों ही स्क्वायर के समानुपाती होते हैं, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र जो है दोनों ही ऊर्जा घनत्व के साथ है स्क्वायर का संबंध रखते हैं। उम्मीद है कि यहाँ से क्वेश्चन आपके लगभग सारे कवर हो जाएंगे और आपका पेपर बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट होगा। तो आप पेपर होने के बाद हमें भूल मत जाइएगा आपके सेकेंड ईयर में और आगे हमेशा हर एक क्लास में हम आपका साथ देंगे और आपको इसी तरीके से एग्जाम टाइम में और आपको जो भी टॉपिक्स हों वीडियो लेक्चर्स हम अपलोड कराते रहते हैं और जैसे टाइम मिलता है वैसे ही। और आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर ज़रूर करें और हर एक प्लेटफॉर्म पर हमें ज्वाइन करें, जैसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब चैनल पे तो आप हैं ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।